जैशे राम, राम चरित मानस से अच्छा कोई ग्रंथ नहीं है, यह बात कोई तुलना की नहीं है, बलकि तत्व की है, राम चरित मानस को आप जितनी बार पढ़िएगा, उतनी बार एक नए अर्थ के साथ आपको वही बात फिर से प्रकट होकी है, यानि कहने का मतलब यह है, कि आप इसको एक बौद्रिक पुस्तक के रूप में पढ़ेंगे, तो यह आपको शाप्दिक अर्थ देगी, जब आप इसको भाव से पढ़ेंगे, तो यह आपको तात्विक अर्थ देगी, और जब आप इसमें डूब कर पढ़ेंगे, तो यह आ आस्त्रिक अर्थ वो है जिस भावना के साथ मानस को तुलसी दाश्ची ने लिखा है बहुत सारे वाद हैं विवाद हैं और रामचरिक मानस सदा से ही सनातन का एक ऐसा गरंथ रहा है कि जिस पर सब का टार्गेट है क्यों क्योंकि रामचरिक मानस घर-घर में समाया हुआ बहुत जानना आवश्यक है कि क्या रामचरिक मानस में जिन बातों को लेकर के वितंडा या विवाद खड़ा किया जाता है या असहमती खड़ी की जाती है क्या वे वास्तम असहमती योग हैं मैं यहां रामचरिक मानस के उस तात्रिक और वास्त्रिक और शाप्दे कर तीन कि यह सब डिटेल करने से पहले मैं एक चीज बहुत साथ कर देना चाहता हूं कि जो चीज हमको पता है सिर्फ वही ब्रह्म्हांड में है ऐसा नहीं हो सोचना चाहिए या जिसका अर्थ हमें मालूम है वही उसका अर्थ है ऐसा भी नहीं सोचना चाहिए क्योंकि अध्यात्म और धर्म में बहुत सारे प्रसंग और संदर्व अलग-अलग होते हैं और देश और काल परिस्थिति खंड-अखंड समय अलग-अलग चीज़ें होती हैं ऐसी स्थिति में ये कहना बहुत ठीक नहीं होगा कि इसका यही अर्थ होता है तो कोई भी निरनायक अर्थ पर नही अपनी मत प्रक्रिया को अपनी मस्तश की प्रक्रिया को समझते हुए किसी इसतर तक हमें सहज होकर के सरण होकर किसी भी ग्रंथ का सिर्फ रामचरित मानस नहीं सिर्फ बाइबल नहीं सिर्फ पॉरान नहीं सिर्फ कोई भी और ग्रंथ नहीं किसी भी ग्रंथ के मर्म को जा मानस को पढ़ने के लिए मानस को जानने के लिए मानस को समझने के लिए सर्वत्तम तरीका ये है कि आप उस अपने मस्तिश को, मन को पून रूप से रिक्ट कर लिए और भाव से सिक्त कर लिए फिर आप पढ़िए भाव का अर्थ विश्वास नहीं है, भाव का अर्थ है सहज्जता जो हैं आप वही बन जाइए, जैसे हैं आप वैसे ही बन जाइए सवभाविक जब सवभाविक हो जाएंगे यानि भाव में सवभाव में हो जब आपके स्वेम के भाव में आ जाएंगे भाविक हो जाएंगे सवभाविक हो जाएंगे तो खुद बखुद जो इसका अर्थ है वो आप समझ पाएंगे आज की जो चौपाई है वो है धोल गवार शूद्र पसुनारी इसको अवधी में लिखा गया धोल गवार शूद्र पसुनारी सकल ताड़ना के अधिकारी अब बहुत सारे जो विद्वान है वो इस चौपाई को डिफेंड करते हैं और बहुत सारे विद्वान है जो इस चौपाई को ओफेंड करते हैं याने कि वो इस चौपाई के माध्यम से मानस के संपूर्ण तत्व पर प्रहार करते हैं और बहुत सारे ऐसी विद्वान हैं जो इसके बचाओं में ऐसे उतराते हैं कि ताड़ना के अर्थ को अलग-अलग धंसे परिभाषच करने लग जाते हैं पर अंतु यह सक्त नहीं है मैंने जैसे पहले कहा कि जो हमें पता है वही सच है जो हमें नहीं पता है वो सच नहीं है ऐसा नहीं होता है बहुत से चीज़ें हैं जो हमें नहीं मादू हम दिल्ली कभी नहीं गए तो इसकार्थ यह नहीं एक दिल्ली नहीं है या हमने कभी यह नहीं महसूस किया एक दिल्ली की हवा खराब है तो इसकार्थ यह नहीं एक बहा की हवा खराब है या साफ है क्योंकि हमने महसूस नहीं किये तो बहुत सारे जो संदर्व होते हैं बहुत सारी जो शोध होते हैं वो हो रहे होते हैं जब जब जैसे जैसे हमारे सामने आते हैं हम वैसे वैसे स्विकार नहीं लगते हैं जैसे वर्षों तक वर्षों तक ये माना जाता रहा है कि पृत्वी चप्टी है बहुत वर्ष पहले ये पता चला कि प्रित्वी गोल है सनातन में तो ये पहले से ही मालूम था ये प्रित्वी गोल है तो दुनिया कुछ भी सोचती रही हो सनातन उसको गोल ही मानता था इस तरह से अगर देखें तो ढोल, गमार, सूद, पसु, नारी के सबसे पहले में शाब्देकर्थ पर आपको लिए चलता हूं तो शाब्देकर्थ तो इसका साब साब दिखी रहा है धोल, गमार, धोल मतलब धोलक, गमार मतलब जो अशिक्षित है, असब्दे है, जो सभाव में बैठे, लायक नहीं है वो उसको गमार, धोल, गमार, सूद्र, सूद्र याने के जाती हिंदूओं में, सनातर में, जो चार बरन उसमें एक सबसे आखरी का जो बरन उसको सूद धोल, गमार, सूद्र, पसुनारी, पसु मतलब पशु, जो अवधी में पसु बोला जाता हो पशु, पशु और धोल, गमार, सूद्र, पसुनारी, सकल ताड़ना के अधिकारी, धोल, गमार, सूद्र, पसु और नारी, इस सब जो है, प्रताड़ना के अधिकारी, ताड़ प्रतारणा ही है उसका और कोई अरत नहीं प्रहार ही ए प्रहार ही है उसका अरत इस से बिल्कुल bearing looking होए आप इसको डिफेंड की एन आप सवारी अगर यई आरत तो ठोल तो ठीक है आप प्रतारित करोगे जो बजेगी और गवार भी ठीक है उसको सुधानने के लिए आपको डंडे क्या वे शक्ता पढ़ेगी ठीक है वहां तक भी ठीक है धोल गवार सूद्र कैसे प्रतार नाकादिकारी हुगा सिर्फ प्रतारित क्यों होगा क्यों को उसको मारना चाहिए फिर स और थो रहा है शाब्द कर्थ लेते हैं तो शब्द अगर आप सुनते हैं धोल गवार सूद्र पसुनारी सकल ताड़ना के अधिकारी का शाब्दिक जो अर्थ है वो यही है जो आपने में अभी सुना मारना चाहिए इक हो पर उसको शाब्द कर्थ कर्थ नहीं है राम चर खीट लह में गाई हुई कथा है इए इसको गाने का काव है यह तो शब्द के अर्थ नहीं है शब्द से अगर अर्थ निकालेंगे कुछ नहीं समझ पाएंगे जैसे हम राश्री राजमार पर चल रहे होते हैं तो उसमें सीधा एया रो बना रहता है सीधा और उसमें लेक सीधा सीधा एसे ही शब्त का जो अर्थ होता है ना वह जो बताया जाता है शब्ड का अर्थ जैसा का तैसा सुनाई देटा है वैसा का वैसा नहीं होता है आप उधारन से बेतर समझे होंगे कि हम को कहीं जाना है तो देश्टिनेशन पर लिखा रहता है कि सीधे फला जाएगे सीधा रोड नहीं होता कई सारे ओर врем images यह जब जैसे जैसे आईगे तब तब वैसे plus बताए जाएगे जैसे अब जा रहे हैं आगे चलकर दिल्ली के लिए आपको राइट मुड़ना पर सकता है तो फिर आपको वहाँ एरो मिलेगा दाइं मुड़िये फिर आप क्या कहेंगे अरे अभी तो यह सीधा जाना है अभी दाइं मुड़िये क्यों बोल रहा है क्योंकि जब उसने बोला था तब आ अगर आप लेगे तो शाब्दिक अर्थ जो होते हैं वो ठीक इसी तरह के नेविगेशन होते हैं अब बात सवाल यह आता है कि नेविगेशन क्या यह कह रहा है कि नारी को और सुद्र को प्रतार्ट किया जाना चाहिए जी अभी फिलाल में आप यही मानिए कि जिन श्रीणियों के साथ अलग धंसे ट्रीट किया जाता है तो पहले तो यह समझे किसने किस से कहा है भाव में जब आप जाएंगे तो राम चरिक मानस कई पात्रों को मिलाकर एक कथा है कई पात्र राम जी हैं सीता जी हैं दश्रप जी हैं कहकेई हैं कौसल्या हैं हनुमा बहुत सारे पात्र हैं इतने सारे पात्र हैं तो पात्र आपस में अपने स्वभाव के अनुरूप संबाद करते हैं जब आप ढोल गवार सूद्र पसुनारी की बात कर रहे हैं तो आपको उससे ठीक पहले कुछ चौपाईयां भी पढ़नी चाहिए जिससे आपको क्लैर्क होगी क्या चौपाईयां पढ़ने चाहिए कि हो यह रहा था कि भगवान राम भगवान राम अब इस चौपाई के समय भगवान राम लक्ष्वन और उनकी सेना समुद्र के तड़ पर बैठी हुई है और राम जी से तू उस समय तक बनाने का उनका इरादा नहीं था राम जी विने कर रहे हैं समुद्र से कि भाई समुद्र हमको रास्ता दो हमको रास्ता दो उस पार हमें जाना है और माता सीता वहां विराज माने उनको लेके आना है उस समय तक भी रावान को मारने का नहीं था उनका तो उससे पितना कह रहे थे मुझे जाने दो मिरी पत् बिनेन मानत जनत जड़ गए तीन दिन बीट बोले राम सकोप तब भय बिनु होई न प्रीत तो राम जी ने हैं एक मंत्र दिया ये राम जी का बात पर है कि तीन दिन जब हो गए भगवान को बिनाय करते हुए समुद्र से समुद्र नहीं माना तो उन्होंने क्या कहा भगव प्रवास भैवी आवश्यक है भैगार्थ होता है सामने वाले के बराबर आना तो कब हो जाएगा यह तो भैविन होत न प्रीत यह दोहा है कब से पहले धोलवान सूद्र पुसुनारी से बहुत पहले हैं पिर कहते हैं लच्छमनिबान सरासने आनू सौशौंबार इदिक पिसिक करसान हूं सच सन बिन एकुटिल सन पीती सहजिकरबन सन सुंदर नीती अब यह जो पाइए लच्षवन जी जो है लक्षवन जी से क्या कहते है राम जी जब यह बोल उने गुस्टा आया तो उन्हें लेख्षवन तरुश्वान देकर आओ मैं अग्रीवान से समद् है घधादेव आप यहां से हट जाएए नहीं हटेगा अब टंडव ठाएगा हर व्यक्ति से हर एक अलग तत्व के साथ आपकी डीलिंग ढलग धंसे होती है जैसे आप फल को काट का रखा सकते हैं दातों से काटे या चाकू से काटे पल को काट बित्ष्वे हैं तो पना मी आप काटे विन से काटे चाहिए चाहू जबले वह मीथा है आप उसके साथ प्रेम करेंगे तो भी उसको फरक ने पढम वह आपके साथ ब्लग excited करेगा जैसे जब मौका उसे मिलेगा वह आपके साथ गड़ा करेगा तो कुंती संप्रीती नहीं करनी चाहिए राम जी बोल रहें सभाव की कंजूस से जो उनको सिर्फ पैसा पैसा रिखता पैसा दो पैसे बच जाएं जान जाए दमडी जाए चमडी जाए दमडी ना जाए वाले जो होते हैं वो उनसे सुन्दर नीती की बात करें गया यानि उदारता का उप्देश उनसे लेगे उनका पैसा है तो पैसे की बात करें इसके बात क्या करते हैं ममतारत सन ज्यान कहानी आति लोभी सन वेरति बखानी क्रोध ही समकाम ही हरीकता उसर भी दिल बैं फल जथा आप क्या बोलते हैं राम जी ममताम फजे हुए मनुष्य है याने पूरी तरह से माया मोह में मैं फसा हुगा व्यक्ति कि मेरा घर मेरा द्वार मेरे बच्चे मेरे शिदार मेरी जमीन मेरा व्यापार इस सब में फसा हुआ जो दूसरों की परवाह करता ही नहीं है ममता का अर्थ मावाला नहीं जो माहूती मातिर्तु वाला नहीं यहां पर अर्थ है ममता का वही बात भावेकार्टिक भावेकषा किया मोह मोह में खंस हुए व्यक्टि उसको मनुश्य से ग्ञान की कृथ है confess जिसे ग्मन की बात करेंगे जिसके मन में यह चल रहा है कि दो पैसे में यहां से आ जाएं दो पैसे रहांसे यह जमीन खरीद रूँ एक बार में उससे आपको हो कि सब यही रखा रहे जाएगा कुछ काम नहीं आएगा उसके आंके नहीं खुलेंगे यह जो शरीर है जिस शरीर में आप बात कर रहे हो यह शरीर यहीं छूट जाएगा और किसी भी समझ छूट सकता है किसी का भी छूटता है सब क चुटता है आपका मेरा हमारा सब का चुटता है कुछ नहीं बचΤा तो एक उसको बोलते हो तो उसको लिए ग्ञान जो है नहीं जाता कि SAMU ।osim वो इस थाए नहीं है आज तुम उसके भोगता हो कर कोई और सको भोगता होगा आपकी बच्चे होगे बच्चे होगे आप नहीं रहोगे आप चले जाओगे मर जाओगे सब मर जाते हैं खत्म हो जाती थी यह इसकार ती यह नहीड है कि आप जमिन जधा सर kur ress जाता है कि उस्त Cash के मन में चल रहा है कि यह बी लेलु बढ़ी लेलु यह बेली यहां से मिल जा उससे को वैराग कि दिता कोई स्थी त्याग दो उस से वैराग की बाद करना है क्रोधी से शंद क्रोधी-वथा आमातुरता हो जिसके अंतर मन में लड़की के मन में लड़के के प्रती, लड़के के मन में लड़की के प्रती इतना भयानक अगनी काम की जल रही हो और आप कहें आओ भगवान की बात करते हैं, वो नहीं करेगा, उसके मन में दूसरी बात चल रही है, वो उस दूसरी बात म सकता पत्रिली जमीन होती है उसमें बोने के समाने इनसे कुछ बोलना है राम जी बोलना है फिर क्या बोलते हैं असकही रभुपति चाप चड़ावा यह मत लचिमन के मन भावा संधान्यों प्रहु बिसिख कराला उठी उदधी और अंतर ज्वाला फिराता मकर्ग उरग जश गन अकुलाने जरत जंत जल निधिजव जाने कनक थार भरी मन गन नाना विप्र रूप आयवतजी माना अब देखवा यह चार चौपाईया मैंने भी आपकी सामन पड़ी ढोल गमार से पहले की चौपाईया मैं वहां तक लेके जा रहा हूं आपको ढोल गमार को समझाने क लक्षमन पहले गने जब ताकत है आपके पास तो और यह रहता प्रम अपने में रहना अपने विवस्था में रहना अपने अनुशासन में रहना और अपनी नीतियों सिध्धन्त है उन्पे चलना वो नीति सिद्धन अपनी कार्थ होता अपनी, मितलब सब की जो अपन है, अपना जो है, उस सब की अपनी कार्थ है, अपना जो जो है, उस सब की निति, इस कार्थ किसी और के लिए आकरमन कारी हो जाना नहीं होता, तो राम का होने कार्थ ही है, लक्षमन होने कार्थ ही है, जो शक्ति पर विश्वास करता है तो एसा करने और जैसे भगवान ने जैसे ही राम ने जो है संधान किया बान रखा धनुष पर तो क्या हुआ तो जिसे हिर्दय के अंदर जो समूंत्र के choses के अन्दर अ अगनी की ज्वाली क ऑगनी की ज्वाला अंदर समूंत्र के अंदर एघ्रई अक्रोश्स पैदा होगा है obtुर्डवण के राम के पास सब विद्ध को अगर in evento ना भी मानो तो एक विद्याम वैक्ति ऐथे तो एसे करके हम दिखते हैं तो कहां पहुंसते हैं कि समुद्र में अंतर जॉलाएं भई फिर क्या होगा समुद्र के अंदर रहने वाले जो जली जीव है वह अपनाने लगी परिशान होने ले घपराहट होने लगी अरे अब क्या होगा जब जल सूख जाएगा था मर यह तो समुद्र के जीव जो है जलती जाना तब किया हुआ अब इधर से घलती करता है कौन समुद्र समुद्र कनक थार भरी मन गन नाना समुद्र जो है सोने की ठाली में तरह तरह की मणियां जिनको गिना नहीं जा सकता कीम्ती मणिया लेकर कि भगवान नाम के सामने प्रकट होता है कौन होता है सब्वेक्ति जो पहले तो सुनता नहीं है आप की बात को ब्राम जिन से विने कर रहे हैं यूं बिने नहीं सुन रहा को उसको प्रणा दिखायों से अर्ब ने ऊंहीं लुप शरीड़ का श्रेष्थ व्यक्तित्व का श्रेष्थ मरेच्टी व्यक्तित्व का उसको करते हैं ब्रामन जिसमें पांस तरह की श्रिष्ट ताएं हो ब्रामन पर अलग से मैं बनाओंगा भूडियो तो वो भी बामन के रूप में ब्रामन के रूप में क्या लेके आया है वो रिश्वत राम जी इस पहले बिने करी राम जी ने वो सुनता नहीं है और जब सुनता नहीं राम जी जब अपनी पर आया तो वो लेकर आया मनिया सोने की थाल रिश्वत लेके आया कि राम को खरीद लूँगा एक योधा की पहले विनन ही सुनता है फिर सुआ योधा को खरीदनी के लिए विलेके आता है यह दो दो नीचताय समुद्र कर रहा है अभी उसको हषास नहीं फिर क्या बोलता है फिर राम जी बोल देते हैं में काघुशन जी कहते हैं करोड जी को बोल रहा है करोड जी एक करोड जी भूलते हैं काल्ण करते को तो प्रसंग को देखकर की जी काट करीत ऑफ बोल एक suspension को इस वह विजे निकर जो k 통 किसको गरोड जी को तो सिदाश्जीन सर्फ उनकी बात को यहां लखा है उनने क्या बोला कि गरोड़ जी सुनो चाहे कोई कितना जतन कर ले जैसे आप जानते हो केले का जो प्रेयर होता है उसकी काट करने ही पर दो काटते हैं तब ही फलती है नहीं तो आप कितने पानी डाल कितने ही खाद डाल कुछ ही करो है काटे कि करना की तो कि निकाला समदर के सामने कैसे नीचे पहले थे नहीं फिर दूसरी जब उन्होंने अपनी सक्टी दिखाने शुरू के दूर देने आ गया दो दो तरह से नीच है फिर क्या होता है सभय सिंधु गही पद प्रभु केरे छमव नात सब अवगुन मेरे गगन समीर अनलजल धरनी इन गही नात सहज जड़ करनी तव प्रेरित माया उप जाए सुरिष्टी हे तू सब गरंथनी गाए प्रभु आयसुजे ही कहें जसे अहाई सोते ही भांती रहे रहे सुख लहाई प्रभु भलकीन मोही सिख दीनी मरे जादा कुनी तुम्हरी कीनी अब आती उचोपाई धूल गवार सुद्र पसुनारी सकल ताड़ना के अधिकारी प्रहु प्रताप मैं जाब सुखाई उतरी ही कटकु न मोरी बढ़ाई प्रभवज्या पेल शुति गाई करों सो बेगी जो तुम ही सोहाई सुनत भी नीत बचनेती कहे कृपाल मुसकाई जेही बिधी उतरे कपी कटकु तात सु कहा हूपाई अब क्या होता देखो कि जब यह घटनकरम हुआ तो फिर अब वो समझ गया समुद्र जब उन्होंने कनक्तार लेके आया और राम जी जो धृकुटियों सो उसको देखा दो समझ गया डर गया तो रिश्वत देने वाला भी डरता रिश्वत लेने वाले तो थे नहीं पर कांपने लग गए और भगवान के चरणों में राम के चरणों में गिर गया है राम के चरणों में गिर करके उसमें बोला राम जी से मेरे सब अगण क्षमा कर दो मैं नीच हूं मैं रिश्वत देने वाला आदमी हूं मैं भरष्टा चारी हूं और मैं खराब व्यक्ति हूं मुझे माफ करना तो राम जी से माफी मागने लगा और क्या बोलता है आकाश वायू अगनी जल प्रित्वी इन सबकी जो करनी है सभाव से जड़ है जड़ मतलब स्थिर आकाश स्थिर है प्रित्वी स्थिर है अगनी स्थिर है जल स्थिर है वायू स्थ दूसरा नहीं करते एक ही जड़ जडवत तिनको बुद्ट है वह मैं इसको इस तरह से मानता हूं पांच चीतों को जो तोसी दाश जी नहीं है यह पंच भूत हैं समुद्र यह कहना चाहता है पंच भूत से बने हुए हर प्राणी पंच भूत तत्व मतलब जिन जो हमारा श् पेट पर आधारित है जब तक इनका पेट का पेट्रोल नहीं मिलेगा इनको यह तब तक नहीं चल पाएंगे और पेट का पेट्रोल हासिल करने के लिए इनको क्या करना पड़ता है नीच कर्म करने पड़ते हैं इसलिए प्रकृति ने जो 84 लेक्स जो जीव जंतु है प्र ऐल भैस गधे गोडे सिंग सबके और प्रित्वी की और होते सिर्फ मनुष्य के हैं जिसका पेट पर तो प्रित्वी ऑर जोएऊ इनको आ कि आधा न धो उर श्रेश्थ है न नुकृत निकृष्थ सब्सक्राइट के लिए हैं उसके पास दोनों विकलत वह अगर सहीं अम करें अनुशासं करें तो आश्ट्रेम परमात्मा की प्रापती की की कि तरफब बन सकता है पेट को उपेखशत कर सकता है योगी बन सकता और नहीं तो हम आप सब हैं ही, पेट के लिए जी रहा है, खा रहा है, मर रहा है, सब को जी पेट के लिए कर रहा है, तो हमारे पेट जो हैं भले ही बीच में है, लेकिन जुके हैं, तो ये मैंने यहां एक शेपगत पंच भूत से बने हुए जितने ही प्राणी है, समुद्र कहता है, पंचबूत का एक अंग हो एक हिस्सा हो तो मैं तो नीच होंगा ही तो अब समुझ रिहां पर बधिक रूप से अपने आपको बचाता है भाविक रूप से भी बचाता है अब जब आगे बढ़ते हैं तो आगे क्या कहता है तो आपकी प्रेणा से ही सारी माया बनी ही राम जी ओर ही सी कहता है आप यह आपकी प्रेणा सब बने आपकी प्रेणा दो मेरे निःच यह निव यह सब कहते हैं कि शिष्टी के लिए उत्पन किया गया है आपने स्रिष्टी ऐसे चलती नेगटिव पॉजिटीव न्यूटर जो तो ने ब्रह्मा विश्ण महेश कि पॉजिटोन न्यूटरोन प्रोटॉन इसी चलती न तीन तत्व चलती तुरुन तुरुन यही है तम रज सट तीन गुण है तो वही तीन गुणों से चलती पृत्वी तो उनमें सब है आप ही कब बनाया है तीन गुण भी जिसके लिए स्वामी जैसी आज्या करें उस परकार से रहने में सुख पाता है आप जिसको जिस जो काम देते वह करता है जिसे आपने बुराई का काम दिया आप ने अच्छाइब चैक काम दिया अच्छाइब कर गया तो अब यहां पर उसको ग्यान प्राइबत हो गया रामजी की एक भृपुटी एक रोधवनी भृपुटी ने समुद्र जैसे जड़ को ज्यानी बना दिया है जब कि आपने किया है तो मैं कौन मेरा अगर आप रध मेरा है सजादो सजादो और असकार्थु में न्यूट्रल साक्षी हूं कि तुर्गण का एक हिस्सा तुर्गण पंचभूत कर दो फिसा कि आप ने मना है जो भी है वह आपका है इतना ज्यान कैसे आ इतने में इतना ग्यान आ गया है जो इसका तात्विक वास्तविकर्थ है तो इसके बाद क्या होता आपने बड़ा अच्छा किया रोगवान समुद्र बोल रहा है प्रभु भल कीन मोही सिख दीने आपने बड़ा अच्छा किया मुझे जो है शिक्षा दी मेरे पे संधान किया आपने बां तो मुझे शिक्षा मिली मर展 पुनी तुमिरी की नहीं आपने अपने जीवों की रक्षा का जो आपका सभाव है देखो कितना ज्यान समुदर में आ गया है उस नीच था उसमें ज्यान आ गया कि आपने बड़ी किरपा करी कि मुझे शिक्षा दी और आप तो प्रभू सब जीवों के करुणा ने भाद है करुणा है आप में तो लग्सार्म है आप तो आप ने जो है अपनी मरियादा का मान रखा और जीवों का जो सभाव है कि जो आपकी बनाइगे है कि तो आपका ही बनाया हुआ है जीवों को सभाव है समूदर क्या क recommend आप बोलता है यह ऑρका समूदर यह राम जी ने नहीं बोला ये तुलसिदाश जी ने नहीं बोला ये लक्षमण जी ने नहीं बोला राम चरित मानस के एक भी ऐसे पात्र ने नहीं बोला जिस पात्र को इस्थापित किया गया है एक सकारापमक शक्ति की उसने नहीं बोला ढोल गवार सुद्र पसुनहरी ये बोला है समुद्र ने कौन समुद्र ने उस समुद्र ने जिसको अभी हाली में रामने नीच कहा जिसको रामने लोही कहा जिसको रामने इसी में इसी करम में जिसको लोही कहा जिसको कामी कहा जिसको नीच कहा जिसकी करनी को खुद उसने माना की जड़ है इस थावर है उसको कहा पंचभूत का एक हिस्सा है जिसमें तुरुन का तम जादा है उसने ये कहा धोल गवार सूद्र पसुनारी सकल ताड़ना की अधिकारी तो समुद्र कहरा ये बात इसका है वास्त्रिक अर्थ समुद्र कहरा है कि आपने सब को सभाव दिया है धोल गवार शूद्र पशु और सऽ्त्री यह सब जो हैं ताड़ना के अधिकारी यह सब को सीखना सीख देना प्रभु भलकीन मोख सिक्भ दी नि आप ने बड़ा अच्छा किया मुझे शिक्चा दी यह सब जो हैं शिक्चा कि अधिकारी नहीं वोल गवार सूद्र पसु नारी मेंद्री मोन में कॉन है उ प्रभु भलकीनी मोशिख दीनी वहान आपने बड़ा चकी आपने मुझे सिक्षा दी मर जादा कुनि तुम्री की नी किन्तु मरयादा की मरयादा भी आपकी ही बनाई हुई है हैं नीज थो रगवार सुद्र पशुनारी सबको शिपछा का दिकार सबको पढ़ने का दिकार इसका यह होता है इसका जो वास्टवे करते अब कह कौन रहा है समुद्र तो समुद्र कोई ऐसा तो है नहीं जिसके पास बहुत अथा ग्यान है उसको तो साम जी की जो है दर्शन के बाद उनके भृकुटी से नाराजगी भरी भृकुटियां देखने के बाद जो है उसको क्यान प्राप्थ हो रहा है तब वो यह कह रहा है कि मैं नीच हूं जब उसे नीचता का बोध हो गया और परम्भक्ति की और बढ़ गया है तो भक्ती में भ बुद्धी काम कर रही है तो इसका अर्थ यह है कि भक्ती वहां नहीं हो सकती जहां पर बुद्धी किसी मिलूप में विद्वान होगी तो बुद्धी काम करती है ज्यान में भक्ती काम करती है बिल्कुर निर्द्वन्द होगा निर्द्वन्द निर्द्वन्द मतलब जि प्रवधारणाय होती है यह एसा है इसलिए क्यूंकि किसलिए तथा अपितू यद्दपी कदाचित यह सब शब्दें गुद्द्य के है यह कोई भी आव अपने विदाता को मानो है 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 भजो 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 ऐसे कुछ एक लाइन पकड़ो भक्ती होती है कदाचित यद्दपी हाला की इसलिए उसलिए किसलिए क्योंकि तथा अपितू यह सब जो है गुद्धी के खिलोने गुद्धी की विलासम गुद्धी की वह चाप है जो नाव को इदर उदर भटकाती पार लगाना पड़ा कठिन यह कभी इदर जाएगी कभी काया किंग और पानी को यह गुद्धी है यानि इसतर भुद्धी काम करती है तो दोल गवान सुद्र पसुनारी एक तो शमुत्र ने कहा उसका शाप्धीकर्थ वही है जो आपने समझा भावे कर दे रहा है और वास्तव कर दे है कि उसकी शिख्छा के अदिकरी क्यों प्रभुभलकी केंब भूल जाते हैं कि भज़वान आपकी बनाई हुए मर्यादा यह काटा हैं चुभेगा फूल है यह हैं यह आपकी बनाई मर्यादा हैं फूर माया उपस्ति अप शिर्फ हैं जो नहीं कर पाते हैं ऐसा होता है कि हम कुछ करना चाहते हैं कहना चाहते हैं और नहीं कर पाते हैं और जो मारा मन यह अपंच भूत का है कि अपंच मतलब इसके पांच शे आठ पोई भूत ने यह परमात्म का सीधा कनेक्शन यूइस का वो उसका वो है उर्जा आप जो इन्वर्स की उर्जल पंचभूत के साथ आती है जैसे आपके घर में एक कंप्यूटर है लेप्टॉप है यह पंचभूत हो गया एक तरह शरी अब उसमें जो इंटरनेट आ रहा है जो दिखाई नहीं दे रहा है तो जब उसमें अंदर हम जाते हैं तो हम किस से काम करते हैं उस आत्मा से काम करते हैं इंटरनेट पर हम जब इंटरनेट एक्सेस करते हैं बहुत सारी वर्साइट्स होती है बहुत सारी लिंक साइट्स होती है उन्हें फिर बहुत बहुत विशाल विशाल वह कहीं भी जाते तो जब वो और जाए एक सही दिशा में काम करती है आप पर्टिकुलर में जाते हैं तो कुछ रजल तक पहुंचे अगर ऐसे जिसको कहते हैं सर्फिंग इंटरनेट सर्फिंग एक शब्द था बहुत साल पहले अब थोड़ा कम हो गया 20 साल पर इंटरनेट सर्फिंग मुलते सफिंग सिर्फिंग करें बिना किसी लक् genetically सफिंग तो सफिंग करें तो आपका ही पहुत सारे मत्यकुद जो हम बात बाहर चरब बाठ पार चले जाएंगे कोई बड़ी बात नहीं ना है कि आपकी अगया पुर films है जैसा को हैं वैसा करूंगा लेकिन लेकिन क्या मुलता इंजे मिलेंподकि नियुक्ट पेख भींगे कि आपका सब्सक्षां के राम बेहें ठीक नहीं क्यों तो सुनत बिनीट बचल अ कह गर्पाल मोने उसका है पस रउस्ट आप अपर्फशम और आप गया है उसकी इतनी बिनीत बचन इतनी नमर बचन उसकी सुन करके राम जी पिघल गए यानि राम जी जरा में प्रसंद हो गए तीन दिन गए सब को बस गए तीन दिन भी राम जी को क्रोध के लिए तीन दिन का समय लगा और पिखलने के लिए एक सेकंड चार पाप्जव फाई monstr qui कितना समय लगा। पिखलने उनको तीन मिनट चार मिनट भी नहींट लगे दिहुँग Aah ओड़ तीन लोगे हैं तीन मिनट जाये वह राम और हम क्या है तीन मिनट में पिखलते हैं ओजी नहीं नहीं पिखलते कई वार्टीन चोड़ो तीस दिन तीन साल तीन जनम नहीं पिखलते और क्रोद आ गया तो राम बटब ठीक उलते तीन दिन में आ पाया हुँ टीन सेकर्ण कुछ हम उल्टे हैं कुरोध तो हमको तीन सेक्रण के जासे हैं यह एक संह्रका इसका तेजल से जहीं पिकर गये उत्फरा सर कर्म कुष्ड है reading gdy तहले करansenes in है कि मैं आपको यहां पर सिर्फ यह बताना चारता था धोल गवार सुद्र पसुनारी सकल ताड़ना के अधिकारी का शाब्देकर्थ भावनात्मकर्थ और वास्त्विकर्थ तो वही है जो आपको सुनाई दिया मारो पीटो लेकिन शाब्देकर्थ जैसे में आपको उधार लेकिन सीरा रोट तो नहीं होता है जिए जिए गोत्व आगो सकता राइट जाए लेट जाए भी खंबाग तो फिलाल सीरा है वहां से ऐसे ही इसकार्थ है यह अर्थ हुआ शाब्देकर्थ भावेकर्थ ही हुगा कि समद्र राम जी से संभाद कर रहा है तो समद्र है कीन मोह ही सिक दी तुमने बड़ा अच्छा की अब अग्वान जी को मुझे शिक्षा दी क्योंकि यह सब भी शिक्षा क्यारी है यह सब भी क्योंकि वो दौर कालखंड जो था तुलसी दाज जी का मुगलकाल था मुगलकाल में एक बात थी जब नारियों की स्थिती बहुत खराब थी तुलसी दाज जी ने इस समद्र के माध्यम से बताया उस समय पढ़ाई नहीं जाती थी स्कूल कॉलेज नहीं जा सकती थी समय की महीला आज भी हलाला और तीन तलाक कई चीजियों की शिकार हैं बहुत कॉंप्लेक्स रिलीजियन है इस्लाम कुछ अच्छी बात थैंब हैं एक बिस दिन उस पर भी वीडियो बनागा लेकिन कामप्लेक्स से बहुत जादा तो उस दौर कालखंड में जो समाज था व कि काम भावनाव को शांत करें मैं क्ति इसके अतिरिक पूल का काम नहीं तो चूंकि राजकाज जिसका होता है समाज भी उसी तहरा से सोचता है जैसे कि आज इस्तिति में भारत कोई आपको जला हुआ हुए धे शनातान को गौरब महसूस हो से समाज का असर पड़ता है चलना चाहिए तब ऐसी स्थिए रहा था रा समाज यह समाज चलना बड़ות पर शुद्र हो को क्यों शुद्र को बड़ा टो राज के लिए निदे को सुध्र क्यों रिखा है सुध्रों को है पढ़ने कधिकार नहीं था इसमें मुगलों का अपना रोल से पितना था को उनको बटे हुए हिंदु मिल गए बटे हुए भारत के लोग मिल गए बटे हुए आपस में एक दूसरे से चिड़े हुए तो बहुत आसान था उनको राज करना कि ब्राह्मनों को अपनी सभाव मे उच्छ पदो क्षत्रियों को अपनी जो है शस्त्रा गारों में लडाई लड़ो आने के लिए उनको सेना पतियों के पदो और वड़ेकों को अपनी एमानी वेमानी करने दो या पार करने दो और वसूलने के हिसाब से उनको जो कुछ अंधा काला बीला करना वो करने दो ब रामन बनिया और शत्री इनको प्रमुक्ता दो तो उन्होंने वो दिया यह तो यह क्या थी विवस्था थी लेकिन उग्र नहीं थी उस समय पर बुगलों को राज करने के लिए रास्ता दिखाई दिया वैसा कि और अंग्रेज प्रवंद्धन के प्रवंद्र करके और सुपर्वाइस करके सुधार करके इसको इसको इस्तमाल किया उन्होंने तुसके इसको राजकार में लादी आरक्षण वहीं से जन्म लेता है हो सकता है समुद्र को समस्कार, अगर वास्तमी कर्थ उमज जाए बहले व 20 समस्सक्ता हो कि अच्छों से लिए कोई किताब में इसे लिखी ला सकती है कोई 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 एसी तानाशाही कभी संभभ या कोई ऐसी तानाशाही जो हजारों करोना वर्शों से चली आ never possible without जो लोगों को साथ में लिए है इसलिए this is very fact कि बिना आप जनता को अपने साथ लिए कुछ भी मनमानी भी नहीं कर सकते है को मनमानी जनता को साथ लेने के लिए कुछ तो सकरात्मा कर रखना पड़ेगा आपको तो ये एक इसका अर्थ है रामचेद मानस को आप पढ़ने का प्रयास कीजिए उसको समझने का उसमें डूबने का उसको गाने का प्रयास कीजिए निश्चिति आपको हर बार हर चौपाई में आपको नए प्रसंग बिलेगा मैं आपको जो मैंने भी प्रसंग सुनाया इन चौपाईयों से मैं अपने जीवन काल में कुछ नहीं तो कम से कम 500 टाइमस गुजना हो नहीं तो कि एक छोटी सी क्रोदवाई वरकुटी नहीं जो उसको नीच को विद्वान बना दिया एकर इसका ये निकाला एक अर्थ ये दिया है जो बोले ना गगन समीर अनल जल धरनी इस का अर्थ है पंच भूस से बने हुए शरीर पंच भूस से बने हुए प्राणी जिस पेट वाला जो मैं बोल रहा था एक अर्थ ये निकल किया है और एक अर्थ कि राम जी को क्रोधित होने के लिए तीन दिन आपके मस्तिष्क में वितन्डा आग्रह पूर्वाग्रह प्रोध ये वो जैक जैक इसन ना हो निश्चलों करके कुछ पाने का कुछ हासिल करने का कुछ जानने का कुछ जिग्यासा का कुछ समझने का एक मन में अभीष्ट ओ श्रब्धा उसके लिए एक रास्ता होती है सेहज कर देती हैं कि डॉन परी इसका कोई नब बुओभ अभी सुनों हभी सुनों अभी सुन अभी होने झाला अभी अभी इस तो जिग्यासा अंदर तक जाती है और और आप जैसे अरे ने ये तो बात सांदर में धुरू थोड़ी है कि अब अगर शाब्दिक रूप से देखेगा जस्टिफाई करेगा कि कोई कोई एक भतिजा अपने ताव को अपने गुरू को बान से मार रहा है और हो कह रहा महान अर्जुन लेकिन जब आप गीता को पढ़ेंगे जो थे उनको समझेंगे उनके मन को जानेगे तो पता चलेगा कि यार विमर्ष किसको कहते हैं जैशेगा